नमस्कार, कैसे हैं आप? जी ट्वेंटी की बैठक में दुनिया भर के ताकतवर देशों के राष्ट्राध्यक्ष भारत आए। अमेरिका के भी, रसिया के नहीं आए राष्ट्रपति तो प्रधानमंत्री को भेजा, चाइना के pm भी आए, लेकिन महफिल लूट लिया Britain prime minister rishisunak ने। सुनक एनआरआई हैं। सुनक अब ब्रिटिश नागरिक हो चुके हुए हैं, लेकिन उनके पुरखे दो मात्र दो पुश्त पहले भारतीय थे। अब सुनक यूं तो हैं ब्रिटिश नागरिक, लेकिन सनातनी हिंदू हैं और भारत के दामाद माने जाते हैं। rishisunak की पत्नी narayanamurthy की बेटी है। अक्षता मूर्ति narayanamurthy और सुधा मूर्ति की पुत्री हैं। दोनों व्यापार जगत में नैतिकता और आदर्श के प्रतिमूर्ति हैं। मूर्ति नाम है, प्रतिमूर्ति हैं। rishisunak जब भारत आए तो भारत में उन्होंने पूरी महफिल लूट ली। उनका एक एक फ्रेम उनकी पत्नी और उनके साथ सादगी दिखाती है कि एक देश जिसका एक समय में दुनिया के दो तिहाई हिस्से पे कब्जा था, पूरी जमीन का हिस्सा जिसके पास था, उस ब्रिटेन का prime minister भारत आया तो सादगी से भरा रहा। जब विदेशी राजनयिक पहले आते थे, ब्रिटिश के प्रधानमंत्री या उसके राजकुमार भी आते थे तो ताजमहल देखने जाते थे। अब rishisunak जब भारत आए तो उन्होंने अक्षरधाम मंदिर जाने का सपना दिखाया, तो वो पूरा हुआ। पत्नी के साथ वो अक्षरधाम मंदिर गए। और कहते ना कि शुभ अवसर पर बारिश हो जाए तो सोने पे सुहागा। बारिश हो गई तो छतरी के साथ अपनी पत्नी के साथ rishisunak की वो तस्वीर दुनिया भर में वायरल हुई। तो लगा कि दुनिया का सबसे पावरफुल व्यक्ति भी अपनी पत्नी के सामने कैसा होता है। लेकिन बात यहीं तक नहीं है। rishisunak आए तो अपनी सादगी से कई महफिल लूट लिए। एक तस्वीर यह भी आई, बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना के सामने में घुटने के बल थे rishisunak।
और ये दिखाता है उनकी सादगी, उनकी सौम्यता को। लेकिन rishisunak इसीलिए भी इतनी प्रसिद्धि यहां नहीं पाए। वो जब सनातन पे बोले कि मैं सनातनी हूं तो उनका सनातन गौरव भारत में उन्हें और लोकप्रिय कर गया। मात्र 42 साल के rishisunak ब्रिटेन के सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री हैं, लेकिन आपको पता है कि वो ब्रिटेन के अब तक के सबसे संपन्न prime minister हैं। rishisunak की संपत्ति के बारे में माना जाता है कि उनके पास अब तक के जितनी जो ब्रिटेन के जितने भी prime minister आए उसमें से वो सबसे संपन्न हैं। एक समय में 1852 में जो यूके के prime minister एडवर्ड स्टैनली थे उससे भी ज्यादा संपन्न माने जाते हैं। चौरासी पॉइंट फोर लगभग पचासी करोड़ डॉलर के मालिक हैं rishisunak। और जानते हैं वो कैसे? वो इसलिए इतने संपन्न वो इसलिए हैं क्योंकि वो भारत के दामाद हैं, वो अक्षता के पति हैं, narayanamurthy के दामाद हैं। इन्फोसिस के मालिक narayanamurthy और अक्षता के की मम्मी सुधा मूर्ति के बारे में भी कहा जाता है कि सुधा मूर्ति सादगी की प्रतीक हैं। अब जानकारी यह मिल रही है कि ब्रिटिश prime minister जब भारत आए उससे पहले narayanamurthy ने अपने दामाद के लिए कुछ फील्डिंग की। अब चूंकि narayanamurthy के वो दामाद हैं और narayanamurthy अपने आप में एक बड़े नाम है, ब्रिटेन में उनका एक अपना एक साम्राज्य भी है। अब कहते हैं ना कि एक कहावत है कि ससुराल को लेकर के कि सारी खुदाई एक तरफ, जोरू का भाई एक तरफ, ये कहावत है। लेकिन ये कहावत चरितार्थ हो गई है ऐसा लग रहा है। ब्रिटिश prime minister भारत आए और भारत से जब गए तो कई सवालों के घेरे में आए। जितना गौरव उन्हें यहां पर मिला, जितना सम्मान उन्हें यहां मिला, ब्रिटिश prime minister जब हाउस ऑफ कॉमन गए तो विपक्ष ने उनसे कई सवाल किए। पाकिस्तानी मूल के एक सांसद कंजर्वेटिव पार्टी के रहमान चिश्ती ने उन पर ताबड़तोड़ गोले चलाए। जानते हैं वो गोले क्या थे? वो गोले ये थे कि रसिया के बारे में हमला क्यों नहीं किया, भारत में जाकर के रूस पर हमला क्यों नहीं किया ब्रिटेन ने, यूक्रेन के पक्ष में ब्रिटेन ने बयानबाजी क्यों नहीं की। ये लगातार कंजर्वेटिव पार्टी पर हमला होता रहा। यह पूछा जाता रहा कि प्रधानमंत्री मोदी से British prime minister rishisunak ने यह क्यों नहीं पूछा कि आपने रूस से पेट्रोलियम क्यों खरीदा।
आप रूस से व्यापार क्यों कर रहे हैं? यूक्रेन और रसिया के युद्ध के बीच में पूरे यूरोप ने, अमेरिका ने, दुनिया के ज्यादातर देश जो अमेरिका के दबाव में हैं, जो यूरोपियन नेशन के दबाव में हैं, उसने रसिया से अपने संबंध खत्म कर लिए हैं। लेकिन उस दौर में भी भारत ने रसिया से अपने संबंध स्थापित किए। आपको याद होगा उस दौर में जब भारत ने रूस से पेट्रोल लिया था तो भारत के विदेश मंत्री से यह सवाल किया गया था। एस जयशंकर से जब यह सवाल किया गया था तो एस जयशंकर ने कहा, इंडिया फर्स्ट, हमारे लिए भारत प्रमुखता है और हमें जो सस्ता पेट्रोलियम उपलब्ध कराएगा हम उससे सामान खरीदेंगे। यदि रूस से भी कोई सस्ता हमें उपलब्ध कराएगा तो हम उससे खरीदेंगे। और एस जयशंकर के इस बयान ने पाकिस्तान में उन्हें हीरो बना दिया था और इमरान खान ने भी इसकी चर्चा की थी कि एस जयशंकर ने मुंहतोड़ जवाब ब्रिटेन को दिया था। अब कल्पना कीजिए, यह अवसर था कि भारत आकर के ब्रिटिश prime minister प्रधानमंत्री मोदी से सवाल करते कि आप रसिया से आपने पेट्रोलियम क्यों खरीदा। ऐसे समय में जब रूस के राष्ट्रपति पुतिन यहां नहीं आए थे, उस समय यह भी बात सवाल उठाया जा सकता था कि आखिर ऐसा क्या है कि पुतिन रूस यूक्रेन पे लगातार हमला कर रहे हैं। पुतिन के यहां ना आने से दबाव यह भी ब्रिटेन पर था कि ब्रिटेन ये लगा ये पूछे, British prime minister rishisunak ये सवाल करें कि रसिया के खिलाफ भारत बयान क्यों नहीं दे रहा, यूक्रेन के पक्ष में भारत क्यों नहीं बोल रहा। लेकिन rishisunak ने भारतीय प्रधानमंत्री पर ऐसा कोई दबाव नहीं बनाया, ऐसा कुछ भी नहीं कहा। रूस और यूक्रेन युद्ध पर कोई चर्चा ही नहीं हुई, किसी ने नहीं किया। सिर्फ यह हुई बात कि युद्ध समस्या का समाधान नहीं है और भारत वसुधैव कुटुंबकम को मानता है। भारतीय प्रधानमंत्री narendra modi के और रसिया के प्राइम प्रेसिडेंट के बीच वार्तालाप का वो हिस्सा खूब वायरल हुआ जिसमें प्रधानमंत्री कहते हैं कि मैंने पुतिन साहब से कहा है कि युद्ध समाधान नहीं है। अब कमाल की बात देखिए कि जब जी ट्वेंटी की बैठक समाप्त हो गई तो जानते हैं रूसी प्रधानमंत्री ने क्या कहा, रूसी राष्ट्रपति पुतिन ने क्या कहा। भारत से दुनिया को सीखना चाहिए। ये बात रूसी प्रधानमंत्री राष्ट्रपति ने इसलिए कहा क्योंकि जी ट्वेंटी की बैठक में भारत ने सबको साध लिया, शक्तिशाली राष्ट्र ब्रिटेन ही नहीं अमेरिका को भी। अब दूसरी तरफ देखिए तो क्या सब कुछ यूँ ही हो गया? क्या ब्रिटिश prime minister यहां सनातन की बात करते रहे और जब प्रधानमंत्री मोदी कोणार्क के उस घड़ी के पास खींच करके ब्रिटिश prime minister को लाते हैं, हाथ जोड़ करके उनसे, उनसे मिलते हैं, सबके साथ सीधे हाथ मिलाते हैं, लेकिन rishisunak के साथ उनके मिलने का स्टाइल एक भाई की तरह दिखता है।
अपने की तरह दिखता है। तो ये पूरा जोर दिखाता है कि ब्रिटेन और भारत का संबंध किस स्तर तक गया। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ने भारत को अपने घर की तरह उन्होंने दिल्ली घूमने की इच्छा जाहिर की। ये लगता है कि भविष्य में भारत और ब्रिटेन का संबंध बराबरी के स्तर पर कैसा होगा। अब भारत याचक की भूमिका में नहीं है, भारत अब देने वाले की भूमिका में है, और देने वाला सिर्फ सामान का नहीं है। भारत इस भूमिका में है कि कैसे यूरोप में वो युद्ध रोका जा सके। तब सोचिए कि सब चीजें ऐसी ही हो गई होगी। जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री मोदी ने सुधा मूर्ति और narayanamurthy से बात की और इसके लिए उन्हें एक तरह से मनाया कि rishisunak जब भारत आए तो कम से कम ऐसा माहौल बने कि वो भारत में अपने आप को महसूस करें, फील कर सकें कि वो अपने घर आए हैं। और सामान्य सी बात है, दूसरों की अपेक्षा ब्रिटिश prime minister के लिए पॉजिटिव पॉइंट ये था कि वो अक्षता के पति हैं, अक्षता भारत की नागरिक हैं, अक्षता narayanamurthy की बेटियां हैं, अक्षता सुधा और narayanamurthy की बेटियां हैं, और इन्फोसिस के एक बड़े हिस्से की हिस्सेदारी है अक्षता के पास। इन्फोसिस दुनिया की बड़ी कंपनियों में से एक है और ब्रिटिश prime minister जो इतने संपन्न हैं वो अपनी पत्नी के, तो ब्रिटिश prime minister जो आज तक के ब्रिटेन के सबसे संपन्न prime minister माने जाते हैं, उसके पीछे भारत है। तो साफ होता है कि भारत आज देने के कंडीशन में है। अब अक्षता को दहेज में ही सही, narayanamurthy ने जो कुछ भी अपनी बिटिया को दिया उसने ब्रिटिश के prime minister को ताकतवर बना दिया है। आर्थिक रूप से समृद्धि के मायने होते हैं और यही कारण है कि British prime minister rishisunak ठसक में है। अब पाकिस्तानी मूल के रहमान चिश्ती ने भले ही उन्हें घेरने की कोशिश की, भले ही उन्हें घेरने की कोशिश की, लेकिन वो उनके सनातन पर सवाल नहीं कर पाए। भारत यही चाहता है कि rishisunak अपने देश में लोकप्रिय हों, वो ब्रिटेन के सबसे बेहतरीन prime minister हों। भारत उनसे ये अपेक्षा नहीं करता कि वो भारत के उन जन्मजात, उनके पूर्वज भारतीय रहे हैं, इसलिए वो भारत के प्रति श्रद्धा दिखाएं। भारत ये चाहता है कि एक सनातनी गौरव के रूप में उनका नाम हो, लेकिन निश्चित रूप से अब बराबरी का संबंध ब्रिटेन और भारत का है। ऐसे में सनातन के प्रति समर्पण और सादगी दिखाकर वो महफिल ही नहीं लूट पाए, लूट गए सिर्फ। भारत का कद भी बढ़ाने में उन्होंने बड़ी भूमिका निभाई। तो ये सब कुछ यूं ही नहीं होता। इसीलिए कहते हैं प्रधानमंत्री मोदी कहां कहां किस तरह से काम कर रहे होते हैं, कहना मुश्किल है। कोई भी रिजल्ट एक दिन में नहीं आता।
delhi रातों रात नहीं तैयार हुई। अभी जी ट्वेंटी के पहले भी मेरा delhi घूमना हुआ और जी ट्वेंटी के बाद भी। delhi का कायाकल्प हुआ, रातों रात नहीं हुआ। इंटरनेशनल स्तर की सिटी delhi रातों रात नहीं बन गई। और जो लोग भारत मंडपम का मजाक उड़ाते थे, उन वो सब खुद ब खुद मजाक बन गए। यूं ही नहीं ब्रिटिश prime minister ने इस तरह का ऑरा क्रिएट किया, यूं ही नहीं उनकी तस्वीरें छात छतरी में पत्नी के साथ तस्वीरें अक्ष-, अक्षरधाम मंदिर की आई, यूं ही नहीं वो twinning prime minister narendra modi के साथ उनकी बैठक हुई। दरअसल मोदी स्टाइल ऑफ politics ही है। मोदी इस्तेमाल करते हैं अपने हर उस मोहरे को, या यूं कहें वो उन, उनके जो नवरत्न हैं जिस पे हम लोगों ने कई बार चर्चा की। पूरा विदेश मंत्रालय एस जयशंकर के हिस्से क्यों दिया गया? और जब जी ट्वेंटी की बैठक सफल हो गई तो सबसे पहले prime minister मोदी विदेश मंत्रालय गए, एक एक कर्मचारी से बात। दरअसल जयशंकर की पूरी टीम ने यह ऑरा क्रिएट किया। इसमें पूरी भूमिका narayanamurthy एंड टीम के साथ एस जयशंकर की थी। एस जयशंकर और उनकी टीम ने पूरा एक काम किया। यही कारण है कि न सिर्फ ब्रिटिश prime minister, अमेरिकी राष्ट्रपति जियो बाइडेन के साथ भी prime minister की वैसी ट्विनिंग दिखी। ये वही जियो बाइडेन है जिनसे ये उम्मीद की जा रही थी कि ये जब राष्ट्रपति बनेंगे तो मोदी के साथ इनके रिश्ते टकराएंगे। डोनाल्ड ट्रंप के साथ भले ही अच्छे हो गए, मोदी के साथ अच्छे नहीं रह पाएंगे। लेकिन जियो बाइडेन जब बने तो अमेरिका में देखिए कि अमेरिका के कई राज्य सनातन पर्व, हिंदू पर्वों की छुट्टियों की घोषणा करनी शुरू कर दी। अमेरिका में भी सनातन रंग रंग रहा है। इसकी वजह है अमेरिका में रहने वाले भारतीय एनआरआई। और यूं ही प्रधानमंत्री मोदी जब विदेश जाते हैं तो एनआरआई के बीच नहीं जाते। प्रधानमंत्री मोदी ने एक नई लकीर खींची। दुनिया के किसी भी देश में जब जाते हैं तो वहां मौजूद एनआरआई से मिलते हैं, उनके साथ किसी सभागार में उनकी भेंट होती है, उनका भाषण होता है और एनआरआईज को वो ताकत देते हैं। एक समय में एनआरआई भारत में भी माना जाता कि एनआरआई हैं, ये भारत से बाहर चले गए हैं, इसका मतलब भारत में इनका प्रेम नहीं, आस्था नहीं, ये ब्रेन ड्रेन है। उसी ब्रेन ड्रेन को मोदी ने भारत की ताकत बना दी है। और वो भारतीय जब ब्रिटेन और अमेरिका समेत ऑस्ट्रेलिया, कनाडा समेत दुनिया भर के अलग-अलग देशों में जब अपनी कर्मभूमि की ताकत है तो वो अपनी सरकार की भी ताकत बन जाते हैं। ब्रिटिश prime minister जानते हैं कि ब्रिटेन में मौजूद हिंदू, ब्रिटेन में मौजूद सनातनी भारतीय किस तरह उनके लिए ना सिर्फ वोट बैंक है, उनकी ताकत है। तो ब्रिटिश prime minister यूं ही नहीं आए सनातन भारत में सनातन गौरव बढ़ाने। उन्हें पता है कि ब्रिटेन में सनातनी वोटर, इंडियन एनआरआई उनके लिए कितनी बड़ी ताकत बनकर आएंगे। तो सोचिए, ताकतवर तो खुद हैं। वो भारत के।
नागरिक रह चुके, जन्मजात, वो भारतीय मूल के हैं। वो भारत के वर्तमान में अब यदि कह सकें इंडियन नहीं है तो भारत के दामाद तो उन्हें आप कह ही सकते हैं। और यही वजह है कि अपनी ससुराल की ताकत से वो ब्रिटेन के अब तक के सबसे संपन्न prime minister हैं। और ये संपन्नता, ये आर्थिक ताकत हर किसी को मजबूत करता है। और इसीलिए पूरी महफिल ब्रिटिश prime minister ने लूटी, उसमें उनकी सौम्य सास अक्षता मूर्ति की भी चर्चा होती है। अक्षता मूर्ति ने अभी हाल के दिनों में कहा था कि मैं जहां कहीं भी जाती हूं मेरे साथ गणपति होते हैं, मैं जहां कहीं भी जाती हूं मैं शुद्ध शाकाहारी हूं, और मैं जहां भी जाती हूं वहां अपना सामान, अपना चम्मच, अपना कटोरी रखता हूं, रखती हूं, सादगी का भोजन करती हूं। सोचिए, भारत की इतनी बड़ी बिजनेस आइकॉन, जो कहते हैं कि पहली महिला इंजीनियर भी है, वो सुधा मूर्ति, कृष्ण नारायण, सुधा narayanamurthy ये तस्वीर पेश करती। तो तय सी बात है, सुधा और narayanamurthy ने मोदी के लिए क्या-क्या काम किया बैकडोर में, ये दिखाने की नहीं होती। बहुत सारी चीजें प्रदर्शन की नहीं होती। जैसे हम अक्सर कहते हैं कि क्या काम कर रहे हैं अजीत डोभाल, 80 पार अजीत डोभाल क्या काम कर रहे हैं। 370 पर रातों रात सब कुछ नहीं हुआ, 370 का खात्मा रातों रात नहीं हुआ, कश्मीर में सुकून रातों रात नहीं लौटा, और बहुत कुछ चर्चा करने की जरूरत नहीं होती, लेकिन ये समझने की जरूरत होती है कि कुछ भी यूं ही नहीं हुआ। तो जैसे 370 का खात्मा रातों रात नहीं हुआ, अजीत डोभाल का वो समर्पण, वो, वो एक तरह से कह सकते हैं अजीत डोभाल का कर्म क्षेत्र जो कश्मीर में हुआ वो, और rishisunak का यहां आकर महफिल लूट लेना, भारत को किसी भी ढंग से धर्म संकट से बचा देना, ये बहुत बड़ी चीज थी। इसीलिए रूस भी जय जय कर रहा है मोदी और भारत का, अमेरिका भी जय जय कर रहा है मोदी और भारत का, ब्रिटेन भी जय जय कर रहा है मोदी और भारत का, तब जब जी ट्वेंटी खत्म हुआ। लेकिन खैराती ये खेल खेल रहे हैं कि अमेरिकी राष्ट्रपति भारत छोड़कर भी वियतनाम गए तो कुछ और बोले। ये तमाम फरेब है कि सोचिए कि पुतिन भारत आए नहीं, लेकिन उन्होंने जी ट्वेंटी और मोदी के बारे में क्या कुछ कहा आपने पढ़ा। दरअसल पुतिन भी जानते हैं कि उनकी अनुपस्थिति में भी मोदी ने सबको कैसे साधा। यही विश्व नेता और विश्व गुरु की भूमिका है। मोदी भारत को यूं ही विश्व गुरु की तरफ नहीं ले जा रहे हैं और इसीलिए देश विरोधी उससे बेचैन है। तो पर्दे के पीछे का खेल आप समझ गए होंगे। rishisunak ब्रिटेन जाकर के भले ही rahul gandhi जैसे वहां के सांसदों के तीर को अपने तरफ उठाया और यूं तोड़ दिया, और लकीर खींच दी कि सनातन की शक्ति क्या होती है। जी ट्वेंटी ने भारत की नई तस्वीर पेश की है, विश्व मंच पर भारत की नई तकदीर पेश की है और विश्व गुरु की तरफ बढ़ते भारत को देखकर हम भी निहाल हो रहे हैं। ये विश्लेषण आपको कैसा लग रहा, इसके कंटेंट आपको पसंद आए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।